नमस्कार, मैं हो ससी, आए जारखन की टोप 25 परमुख खबर जानते हैं नमस्कार, मैं हो ससी, आए जारखन की टोप 25 परमुख खबर जानते हैं सानों के लिए भी भाजपा के संकल्प पत्र में बड़ी घोसना की है अमित साह ने कहा है कि छोटे और सीमांद की सानों और पसुपालकों को प्रती एकर 5000 रुपए की दर से 25 रुपए तक दिये जाएंगे इसके लिए किसी असिरवाद जोजना की फिर से सुरुवात की जाएगी अमित साह ने जारखन के बकाया 1.36 लाख करोर का दिया हिसाब केंद्रिये ग्री हमंत्री अमित साह ने भाजपा का संकल्प पत्र जारी कर्सियम हमन सुरिन पन निसाना साधा है उन्होंने कहा है कि हमन्त बावू मैं हिसाब लेकर आया हूँ एक लाग 36,000 कोलो का हिसाब मैं दे रहा हूँ 2004 से 14 तक UPA सरकार ने जारखन को 84,000 कोलो रूपे दिये जबकि 2014 से 24 तक में मोदी सरकार ने जारखन को 3,808,000 कोलो रूपे दिये हैं 9 वंदे भार ट्रेनों का संचान हो रहा है और रांची जमसेतपूर में इंटर स्टेट कारीडोर का भी निर्मान हो रहा है। 9 वंदे भार ट्रेनों का संचान हो रहा है। 9 वंदे भार ट्रेनों का संचान हो रहा है। प्रधान मंत्री आज करेंगे चुनाव परचार अभियान का अगाज। प्रधान मंत्री नायंद मदी सोमवार को चाई बासा और गढ़वा में चुनावी सभा को समधित करेंगे। प्रधान मंत्री नायंद में चुनाव परचार अभियान का अगाज करेंगे। इस तभाओं के जरीवे कई सीटों पर निसाना सा देंगे। प्रधान मंत्री सोमवार को गढ़वा के चेतना में और चाई बसा के टाटा कोलेज मैदान में जन्द सभा को समधित करेंगे। जर्खन में बढ़ी ठंड पूर्वी हवा के आने से रांची समेत जर्खन में आज से तिन दिन आंसिक बादल चाने का असार है वहीं इस बदलाव के बावजूद मौसम सुस्क रहेगा। सुबा में धूंद या कोहरा चाय रहेगा लेकिन सुर्य देव के सामने आते ही धूंद छट जाएगी। हलाकि ऐसी स्थीती में रात के समय में ठंड में बढ़ोतरी दर्ज होने के उमीद है। जारखन में आठ नॉमर से मौसम साफ रह सकता है रांची में दो दिन में चार डिरी तक पारा गिर गया है। वहीं राजी के बिभीन जीलों में निमतम पारा में अब गिरावट आ रही है। इससे रात में ठंड बढ़ गई है। पिछले तीन दिनों में राजी के बिभीन जीलों के निमतम तापमान में कमी आई है। रांची में निमतम पारा पिछले दो दिन में चार डिरी तक गिर कर 15.5 डिरी सल्शेस पर आ गया है। नहाय खाय के साथ छट महापर्व कल से लोक आस्ता और सुर्य पासना का महापर्व छट का चार दिवसी अनुष्ठान मंगलवार से सुरू होगा। इस दिन वरत को करने वाली महिलाए आसनान ध्यान कर नित पुजा पाठ के बाद कदू भात समेत बिवीद व्यांजनों का ग्रहन कर वरत का संकल्प लेंगी। में अर्ग देने से समंधित ग्रामिनों की खरीदारी और तैयारी भी सुरू हो गई है। वहीं बजार में मिट्टी के वरतन आम की लकडी से लेकर पुजन समागरी की खरीदारी हो रही है। ग्रूप लोन दिलाने के बहाने 10,70,000 की खरीदारी जर्या में दो माइक्रो फाइनेंस कम्पेनी से लोन दिलाने के बहाने महिलाव पुरू समू से 10,70,000 रुपए की खरीदारी गई है। पुलिस छान बिन कर रही है। जर्या के इंद्रय चोकनिवासी रीना देवी ने ओनलेन सिकायत में कहा है कि समू की लीडर सुनीता, रविसंकर, छोटू, रंजीत, प्रभावती वा मदन साव सभी एक ही परिवार से हैं। इन लोगों द्वारा समूह लोन दिलाने के बहाने सभी का कागजात लेकर फाइनेंस कम्पनी से 10,70,000 रुपए का लोन उठा लिया है। चोह माबाद कम्पनी से उन लोगों के नाम पर लोन उठाने की जनकारी मिली। हंगामा करने पर सुनीता, रभी संकर, छोट्टू और मदन साव अपना घर बेच कर भागने की त्यारी में थे। तभी उन लोगों को पकड़ा गया। आरोपियों ने तीन लोगों को भगा दिया है, ठागी की सिकार हुए महिलाओं ने पुलिस से करवाई की मांगी है, इस समान में पुछे जाने पर जहरिया इस्पेक्टर सा थानेदार सासी रंजन ने बताया है कि थाना में लिखी सिकायत नहीं मिली है, सिकायत मिलने पर कर पर लिक बंद केंद्रीय मंत्री अमीर साने रभी और को बीजेपी का घोसना पदर जारी कर दिया है मौके पर उन्होंने हेमन्त सुरेन को जम कर हमला बोला और यूआओ के कई महत्पुन घोसनाएं की है उन्होंने रोजगार और पेपर लिक के मुदे पर सरकार को आधे हाथ की परिचा हो उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार आये तो पेपर लिक महफ्याओ को उल्टा लटका कर सिधा कर देंगे अमिसा ने से सवाल पूछा है कि आपने प्रतिवस पांच लाख युवाओ को नोक्रित देने का वादा किया था मैं आप से हिस्ता मांगने आया हूँ 25 ला की पतनी सा गांडे विधाय कालपना सुरेन रभीवार को जमसेथपूर के उल्ली डिह में चुनावी सभा को समोधित किया उन्होंने जमसेथपूर पच्छिम बिधान सभाच खेत्र के इंडिया गडबंदन से कांग्रेस बरत्यासी बनना गुपता के पक्ष में लोगों स लागू करते हैं तो उनसे डरी हुई केंद्र सरकार उन्हें जेल भेजने का काम करती है कलपना सुरेन ने कहा है कि विपक्ष हमें बातने का काम कर रहा है जबकि इंडिया गडबंदन जोडने का काम कर रहा है जार्खन का हर गांव एक सहीद की कहानी कहता है केंद्र सरकार जार्खन का पैसा रोक कर बैठा है, गडबंदन की सरकार ने 55 लाक मैलाओं के खाते में मैया समय जोईना कलाब पहुंचाया है। पैसा पहले हमें 5 साल में 5 लाक रोजगार का जबाब दे। है कि असम का वाटर गेट 17,000 कोड का समपति जिनकी इड़ी ने जप्त की अजीत पवार को सीम बना दिया कमले सिंग मधुकोडा भानु परतब साही को किस ने अपने साथ लिया है गड़वा में बाबुलर मांडी ने कहा UCCC से आदिवासी समाज रहेगा बाहर भाजपा परदेश अध्यक्ष बाबुलर मांडी ने PM9 मोधि के गड़वा में कारकरण को लेकर रविवार को कारे करम अस्थल का नेरिक्षन किया प्रदान मत्री चार नोमर वो गड़वा आ रहे हैं कार्क्रम अस्थल कनेक्षन के बाद बावुला मांडी ने भाजपा परत्यासी के चुनाव का एले में कहा है कि भाजपा की सरकार बनी तो जारकन में UCC लागू किया जाएगा जिससे आदिवासी समाज को बाहर रखा जाएगा भाजपा पर्देश अद्यक्ष ने गिरी मंत्री के द्वारा जारी संकल पत्र की चार्चा करते हुए कहा है कि भाजपा ने पांच संकल जारकन के लिए लिया है इसने पहली केविनेट में गोगो दीदियों जने लागू कर महिलाओं को ससक्ति करन करने के लिए कईस्ट उपर प्रतीमा खाता में देने पांच सो में गय सिलिंडर जहारकन के सभी परिवार को उपलब्द कराने असम के सीम ने हिमंत सरकार पर साधा निसाना असम के सीम ने राज सरकार पर निसाना साधा है और कहा है कि हिमंत सरकार ने मया समाने वियना नहीं सास बहु में जगरा लाने की स्कीम सुरू किया है आसम के मुख्यमंत्री हिमंत विश्वा सर्मा ने गुमला में चुनावी जन सभा को समोधित किया उन्होंने बिश्णू पूर बिधान सभा सीट से भाजपा परत्यासी समीर उराओं के पक्षमें लोगों से वोट देने के अपील की वहीं गुमला में एमंत्री विश्वा सर्मा ने हिमंत सर्कार पर जमप का निसाना शाधा उन्होंने कहा है कि हमंत्र सरकार ने मयद समान यहिना नहीं आझान सरभा चुनाओं को लेकर अब परचार परशार सुरू हो गया है। पार्टी का पट्टा पहना कर जामों में सामिल कराया इस मौके पर अस्थाने नेताओने मुख्य मंत्री को बा माला पहना कर स्वागत किया है इस और मंत्री मिसलेश ठाकू ने कहा है कि अब यहां की जानता पिछे मुड़ कर नहीं देखेगा पुरु के परतियासी ने 10 वर् विकास किये हैं आपकी सब की जमानत चप्त हो जाएगी जाम तला में सलक हाथ सा दो यूको की मौत गोविंदपूर साहेवगान स्टेट हाईवे पर मोहनपूर के पास अग्यात वहान की चपेट मैने से मोटर साइकल पर सवाथ दो यूको की मौके पर ही मौत हो गई घटन के बाद मोके पर पूलिस पहुँचके ग्रामियों को समझा पुझायकर सलक जाम हटवाया है बताया जारा है कि नर्यानपूर थाना चेतरी के गनेश मरांडी और संकर मरांडी नमक दोनों यूक बाइक से लोहरंगी गाओ लोट रहे थे इसी दोरान मोहनपूर के पास अग अपने समर्थ को के साथ घाटनास्थर पर पहुंची है रांची के 72 छट घाटों पर तयारी छट महा पर वोको लेकर नगर आयोक संदीप सिंग ने रभी और को रांची विभीन छट घाटों पर चलड़े विसेश सफाई अभियान अम निगम की ओर से की जा रही विसेश तेयर योक निरिक्षन किया है काके डेम बड़ा तलाब हटनिया तलाब समेत अने तलाबों का जाजा लेते हुए उन्होंने दिशा निदेश दिया है कि चिनीत सभी 72 घाटों की साफसफाई 24 गंट में पूरी करें सुरक्षा को देखते हुए खतरनाक छट घाटों की वेर पूजा करें और पूरी रांची कुडा मुक्त रहें इसके लिए नगर निगम किटी मुस्ताइदी के साथ कारियों का निप्टार करने में जुटी है बीजेपी में सामिल हुए हिमंद सुरिन के बरहेट से प्रस्तावक मंडल मुर्मू बीजेपी की बिधान सभाज चुनाव परभारी सिवराई सिंग चौहान सभ परभारी हिमंद विश्वा सर्मा और गोडा सांसर डाक्टर निसिकान दुबे के मौझूदगी में मंडल कमल के हो गए हैं केंद्रिय मंत्री सिवराई सिंग चौहान और सम के मुख्य मंत्री हिमंद विश्वा सर्मा ने गोड़ा से बीजेपी के सांसर निसिकान दुबे के आवास पर उन्हें बीजेपी की सरस्ता दिलाई बता दे मंडल मुर्मु ने कहा है कि वे सही सिद्धू कानों के वंसा जाएं अपनी एकछास से उन्होंने बीजेपी जुआइन की है संताल परगना में जीस परकास से डेमोगराफी बदल ली है उस पर वे भारतिया जनता है पार्टी के साथ मिलकर चिंतन मनन करेंगे राजफल और करवाईन के साथ दो गिरफतार राजफल और करवाईन के साथ दो अपराधी गिरफतार किये गए हैं साथ मनसूर अनसारी की निसंदही पर अपराधी कर्मी आर्यन के दोस्त ललू माली के घर से एक अवैध देशी राइफल और पिसकर नगडी स्थीत सहवान अनसारी के घर से एक देशी करवाईन बरामत किया गया है धन्यवाद